नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास सेवन वसंत का पाठ कठपुतली इसका मैं MCQ पढ़ाने जा रही हूँ और क्लास सेवन वसंत का बहुत सारा चैप्टर मैं आसान रूप में पढ़ाई हूँ और बसंत का महाभारत, बाल महाभारत भी मैं पढ़ा चुकी हूँ, उसका क्वेश्चन आंसर भी मैं पढ़ाई हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। और अभी हम लोग कठपुतली चैप्टर पढ़ेंगे, जिनके लेखक भवानी प्रसाद मिश्र जी हैं। तो कठपुतली पाठ में क्या दिया गया है, इसके तहत ही आप लोगों को प्रश्न पूछा जाएगा। जैसे कि कठपुतली गुस्से से उबली बोली, ये धागे क्यों है मेरे पीछे आगे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। तो कवि कहता है कि धागों में बंधी कठपुतली को अपनी परतंत्रता पर गुस्सा आ जाता है, उसे दूसरों के इशारों पर नाचने से दुख होता है। वह कहती है कि उसके आगे पीछे धागे क्यों बंधे हैं, वह इन्हें तोड़ देने का आग्रह करती है और अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती है। अब देखिए इसमें कितने सारे MCQ बनेंगे। पहला है, कठपुतली शब्द का क्या अर्थ है? क काठ की पुतली, ख कट हुई पुतली, ग गांठ की पुतली, घ काठ की गुड़िया। तो कठपुतली शब्द का क्या अर्थ है? इसका सही उत्तर है क काठ की पुतली। दूसरा प्रश्न है, कठपुतली का जीवन कैसा था? क धागों से बंधा हुआ, ख परतंत्रता का, ग दूसरों के हाथों में और घ दिए गए सभी। तो क्या कहा गया है इसमें कि कठपुतली का जीवन कैसा था? इसका सही उत्तर है धागों से बंधा हुआ था, परतंत्रता में भी थी और दूसरे के हाथों से उसे जो है घुमाया जा रहा था। तो क्या होगा? उपर्युक्त सभी कथन सत्य है, घ उत्तर सही है। तीसरा है, कठपुतली गुस्से से क्यों उबल पड़ी? क वह स्वतंत्र होना चाहती थी, ख भाग जाना चाहती थी, ग परतंत्रता से परेशान थी, घ इनमें से कोई नहीं। तो कठपुतली गुस्से से क्यों उबल रही थी, उबल पड़ी? इसका उत्तर है ग परतंत्रता से परेशान थी। चौथा प्रश्न है, कठपुतली धागे तोड़ने का आग्रह क्यों करती है? क आत्मनिर्भर होना चाहती है, ख अपने पैरों पर चलना चाहती है, ग पड़ोसियों से बातें करना चाहती है, घ ऊंची उड़ान भरना चाहती है। तो कठपुतली धागे तोड़ने का आग्रह क्यों करती है? इसका सही उत्तर है क आत्मनिर्भर होना चाहती है, यानी अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती है। पांचवा प्रश्न है, कठपुतली को किस बात का दुख है? क हरदम नाचने का, ख दूसरों के इशारे पर नाचने का, ग धागों में बंधने का, घ धागे खींचने का। तो कठपुतली को किस बात का दुख था? इसका उत्तर है ख दूसरे के इशारे पर नाचने का।
दूसरा पैराग्राफ में दे, दिया हुआ है कि सुनकर बोली और और कठपुतलियां कि हाँ बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए, मगर पहली कठपुतली सोचने लगी कि ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो अब देखिए इसमें क्या कहा गया है कि जब कठपुतली ने स्वतंत्र होने की बात कही तो सभी कठपुतलियों के मन में यह विचारधारा उमड़ जाती है कि बहुत समय बीत गया, अपने मन से कुछ नहीं किया, वे सभी स्वतंत्र होना चाहती है। यह सब सोचकर तो अच्छा लगता है, परंतु पहली कठपुतली पर जब सबकी स्वतंत्रता की जिम्मेदारी आती है तो वह सोच में डूब जाती है कि क्या स्वतंत्र होना उचित होगा, क्या हम ऐसा करने पर खुशी से रह पाएंगे, क्या मनचाहा जीवन जी सकेंगे। वह सबकी जिम्मेदारी अपनी समझती है, इसलिए सोच समझकर कदम उठाना चाहती है। तो अब देखिए इस पैराग्राफ के तहत कितने प्रश्न आपको आएंगे। कठपुतली ने दूसरी कठपुतलियों से क्या कहा? क बंधन तोड़ने के लिए, ख आत्मनिर्भर होने के लिए, ग स्वतंत्र होने के लिए, घ दिए गए सभी। तो कठपुतली ने दूसरी कठपुतलियों से क्या कहा? इसका सही उत्तर है घ दिए गए सभी। दूसरा प्रश्न है, कठपुतलियों ने पहली कठपुतली के समक्ष क्या सहमति रखी? सहमति रखी। क स्वतंत्र हो जाए, ख भाग जाए, ग धीरे धीरे आगे बढ़ने की, घ एक साथ मिलकर आगे बढ़ने की। तो कठपुतलियों ने पहली कठपुतली के समक्ष क्या सहमति दी? इसका सही उत्तर है क स्वतंत्र हो जाए। तीसरा प्रश्न है, हमें अपने मन के छंद छुए से क्या तात्पर्य है? क अपने लिए जीना, ख अपने मन की बात सुनना, ग इशारों पर नाचना और घ नया जीवन। तो इसमें कहा क्या कहा गया है कि हमें अपने मन के छंद छुए से क्या तात्पर्य है? तो इसका सही उत्तर है ख अपने मन की बात सुनना, मतलब अपने मन के अंदर झांक कर देखना। चौथा प्रश्न है, पहली कठपुतली क्या सोचने लगी? क क्या बंधन टूट जाएंगे, ख क्या स्वतंत्र होना सुखमय होगा, ग क्या आगे बढ़ पाएंगे, घ क्या लक्ष्य पा लेंगे। तो पहली कठपुतली क्या सोचने लगी? तो इसका सही उत्तर है ख क्या स्वतंत्र होना सुखमय होगा। यानी वे सोच रही हैं कि मैं जो स्वतंत्रता के बारे में सोच रही हूँ तो क्या मेरे स्वतंत्र हो जाने से सब कुछ ठीक हो जाएगा? तो सही उत्तर है ख क्या स्वतंत्र होना सुखमय होगा। पांचवा प्रश्न है, क्या कठपुतलियां स्वतंत्र हो पाई? यदि हो पाई तो कौन सी? क नहीं कोई नहीं, और ख आधी हो गई, ग हाँ और घ सबसे छोटी वाली हो गई। तो क्या कठपुतलियाँ स्वतंत्र हो पाई? यदि हो पाई तो कौन सी? तो उत्तर होगा क, नहीं कोई नहीं। तो इसमें देखिएगा मैं टिक भी लगा दी हूँ और एक दो प्रश्न भी कर लेते हैं। छोटा प्रश्न, कठपुतली को गुस्सा क्यों आ गया? उत्तर, कठपुतली को सदा दूसरों के इशारे पर नाचने से दुख होता है। वह स्वतंत्र होना चाहती है, अपने पाँव पर खड़ी होकर आत्मनिर्भर बनना चाहती है। धागे में बंधना उसे पराधीनता लगता है, इसलिए उससे गुस्सा आ जाता है। दूसरा प्रश्न है, कठपुतली को अपने पाँव पर खड़ी होने की इच्छा है, लेकिन वह क्यों नहीं खड़ी होती? उत्तर, कठपुतली स्वतंत्र होकर अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती हैं, लेकिन खड़ी नहीं होती, क्योंकि जब उस पर सभी कठपुतलियों की स्वतंत्रता की ज़िम्मेदारी आती है तो वह डर जाती है। उसे ऐसा लगता है कि कहीं उसका उठाया गया कदम सबको मुश्किल में न डाल दें। तीसरा प्रश्न है, पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को क्यों अच्छी लगी? उत्तर, जब पहली कठपुतली ने स्वतंत्र होने के लिए विद्रोह किया तो दूसरी कठपुतलियों को भी यह बात बहुत अच्छी लगी, क्योंकि बंधन में रहना कोई पसंद नहीं करता। वे भी बंधन में दुखी हो चुकी थी, लेकिन ऐसा संभव ना हुआ। चौथा प्रश्न है, पहली कठपुतली ने स्वयं कहा कि ये धागे क्यों है मेरे आगे पीछे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। तो फिर वह चिंतित क्यों हुई? ये कैसी इच्छा मेरे मन में जागी? नीचे दिए गए वाक्यांशों की सहायता से अपना विचार व्यक्त कीजिए। तो इसमें देख सकते हैं, पहला है उसे दूसरी कठपुतलियों की ज़िम्मेदारी महसूस होने लगी। दूसरा, उसे शीघ्र स्वतंत्र होने की चिंता होने लगी। तीसरा, वह स्वतंत्रता की इच्छा को साकार करने और स्वतंत्रता को हमेशा बनाए रखने के उपाय सोचने लगी। और चौथा है, वह डर गई क्योंकि उसकी उम्र कम थी। तो उत्तर में देंगे, धागों से बंधी कठपुतलियाँ दूसरों के इशारे पर नाचना ही अपना जीवन मानती है, लेकिन एक बार एक कठपुतली ने विद्रोह कर दिया, उसके मन में शीघ्र ही स्वतंत्र होने की इच्छा जागृत हुई और वह अपनी परतंत्रता के स्वतंत्रता के बारे में सोचने लगी। लेकिन जब उसे अपने ऊपर दूसरी कठपुतलियों की ज़िम्मेदारी का एहसास हुआ तो वह डर गई। उसे ऐसा लगा न जाने स्वतंत्रता का जीवन भी कैसा होगा और वह सोच विचार करने लगी। तो बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आप MCQ पूरा एग्ज़ाम के लिए तैयार कर लीजिएगा। साथ ही ये शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको भी आपके पास अगर नोट्स नहीं है तो आप इसको याद कर सकते हैं। और बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।